Hello friends, welcome to our YouTube channel study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम आज nagpuri मुहावरा, nagpuri कहावत और nagpuri बुझव्वल से संबंधित 100 प्रश्न करेंगे। और ये एक प्रकार से आपका समझिए तो ये आपका एक टेस्ट हो जाएगा। इसमें हम आपको टाइम भी देंगे आंसर देने के लिए और देखते हैं कि अब तक आपने कितना तैयारी किया है, क्या, क्योंकि मैंने जितना भी मुहावरा कहावत है मैं पहले वीडियो में करा चुका हूँ। तो अब आपको टेस्ट लगाने का समय आ गया है और देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और पहला प्रश्न क्या है, देवल मुहावरा कर माने बताओ, अकिल का टूअर। दिया हुआ मुहावरा का माने बतलाना है, अकिल का टूअर। अकिल का टूअर का क्या मतलब होगा? सही आंसर होगा इसका बुद्धिहीन होवे। ऑप्शन सी इसका सही होगा, अकिल का टूअर यानी अकल का टूअर भी कहते हैं। उसका सही आंसर क्या होगा? बुद्धिहीन होवे, बुद्धिहीन होना। अंग्रेजी छांटेक मुहावरा का अर्थ होवेला। अंग्रेजी छांटेक मुहावरा का क्या अर्थ होता है? तो सेखी दिखाए, सेखी दिखाना को क्या कहेंगे मुहावरा में? अंग्रेजी छांटे। अंडा पारेक मुहावरा कर माने होवेला। अंडा पारेक मुहावरा का क्या माने होता है? बेकाम कर जोगायक। सही आंसर क्या होगा? बेकाम कर जोगायक। फालतू कर बैठे को भी बहुत बार अंडा पारेक कहते हैं, इसलिए देख लीजिएगा दोनों ऑप्शन इसमें सही लग रहा है। आँख मुंदेक मुहावरा कर सुपट माने बताओ। आँख मुंदेक यानी कि आंख बंद करने का मुहावरा का सुपट माने यानी कि उसका मतलब क्या होगा? आँख मुंदेक मुहावरा का क्या होगा? अनदेखी करना। आँख मुंदेक यानी कि आंख बंद कर देना यानी कि अनदेखी करना। अगला है अंगरी देखायक मुहावरा कर सुपट माने बताओ। क्या होगा आंसर? अंगरी देखायक यानी कि चुनौती देख, चुनौती देना यानी कि अंगुली दिखाना। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी चुनौती देख। आँख में धूर छीटेक मुहावरा कर माने बताओ। आँख में धूर छीटेक यानी कि आँख में धूल झोंकना हिंदी में बोलते हैं, क्या होगा? धोखा देना। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी धोखा देना। अगला प्रश्न है, अगिया बैताल बनेक मुहावरा से का समझिला? अगिया बैताल क्या होगा? खूब बदमाशी करे। सही आंसर क्या होगा इसका? खूब बदमाशी करना को क्या बोलते हैं? अगिया बैताल बने। देवल मुहावरा अकिल चरेक जायक कर माने बताओ। अकिल चरेक जायक यानी कि अकल चरने गया था या अकल घास चरने गया था, हिंदी में हम लोग बोलते हैं। क्या होगा इसका सही आंसर? समय पर बुद्धि काम नहीं करे। यहाँ पर मिस प्रिंट है, ग्रामर का या nagpuri का जितना भी बुक है सब में बहुत सारा मिस प्रिंट है, इसलिए बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा। समय पर बुद्धि का काम नहीं करना को क्या कहते हैं? अकिल चरे जाए। अचार लगाए मुहावरा कर अर्थ, अर्थ बताए, बताओ। अचार लगाए, अचार लगाना क्या को कहेंगे?
तो कोनो वस्तु के समय पर काम नहीं लाने, किसी भी वस्तु का समय पे उपयोग नहीं करना को क्या कहेंगे? अचार लगाए। अगला है आँख में पानी होवे के मुहावरा कर सुपट अर्थ बताओ। आँख में पानी होवे, आँख में पानी होवे का क्या होगा? आँख में पानी होना लाज शर्म कर ख्याल रखे, इसी से मिलता जुलता है आँख से पानी गर, गरे मुहावरा है nagpuri में, आँख से पानी गरे तो उसको क्या बोलते हैं? बेशरम होना, लाज शर्म का ख्याल नहीं रखना। आँख फड़के के मुहावरा कर का माने होवेला? आँख फड़के या आँख फड़कना हिंदी में बोलते हैं, क्या होगा? कोनो अनहोनी कर शंका, किसी अनहोनी का आशंका होता है उसको क्या बोलते हैं? आँख फड़के। ऐसे बहुत सारा कहावत है अनहोनी का शंका के लिए, जैसे कुत्ता भौंकता है, कुकुर भूके बोलते हैं nagpuri में, या फिर बोलते हैं कि सियार भूके। ये जितना सब भी है ये सब अनहोनी का शंका को दर्शाता है। आँख से पानी उतरे के मुहावरा कर माने बताओ। आँख से पानी उतरे या आँख से पानी गरे, ये सब का क्या अर्थ होगा? बेशरम बन जाए, बेशरम होना। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, बेशरम बन जाए। उल्टी गंगा बहाए मुहावरा कर का माने होवेला? उल्टी गंगा बहाए मुहावरा क्या होगा? बेनियम कर काम करे, यानी कि बिना नियम का काम करना को क्या कहेंगे? उल्टी गंगा बहाए। अगला है आग लगाए मुहावरा कर माने बताओ। आग लगाए यानी कि आग लगाना किसको कहेंगे? कोनो बात में भड़काए, किसी बात में भड़काना को क्या कहेंगे? आग लगाए। आग मुइत के कोयला करे मुहावरा कर माने बताओ। आग मुइत के कोयला करे यानी कि आग मूत के कोयला कर देना, क्या कहते हैं? जानबूझकर बदमाशी करना या बनल काम के बिगड़ाए। सही आंसर क्या होगा इसका? देखिए बहुत सारा ऑप्शन आपको लगेगा कि सिमिलर है, लेकिन इसका सही आंसर क्या होगा? बनल काम के बिगड़ाए। अगला है इगी दुगी बुझे मुहावरा कर माने होवेला। इगी दुगी हिंदी बोलते हैं इक्की दुकी मत समझो हमको, मतलब क्या हो गया? नरजोरवा आदमी बुझे, नरजोरवा यानी कि कमजोर, मामूली आदमी समझना, बुझे के माने समझना। तो इगी दुगी बुझे के मतलब क्या? नरजोरवा आदमी बुझे यानी कि कमजोर आदमी समझना। मुंह में लार टपके के मुहावरा कर माने बताओ। मुंह में लार टपके के मुहावरा का क्या माने होगा? सही आंसर क्या होगा? कोनो खाए कर लालच होवे। सही आंसर होगा मुंह में लार टपके, मुंह में लार टपकना कोनो खाए कर लालच होवे। मुंह में दही जमाए मुहावरा कर माने बताओ। मुंह में दही जमाए या मुंह में दही जमे भी बोलते हैं, मुंह में तुम्हारा दही जम गया था बोलते हैं, यानी कि क्या?
उचित अवसर पर नहीं बोले। सही समय पर जब कोई नहीं बोलता है तो क्या बोलते हैं कि तुम्हारा मुंह में उस समय दही जम गया था। तो मुंह में दही जमे का क्या अर्थ होगा? उचित अवसर पर, उचित समय पर नहीं बोलना। उधरा फिकिर करे मुहावरा कर माने बताओ। उधरा फिकिर करे यानी कि उधारी में चिंता करना, क्या होगा? मुफ्त में दूसर कर चिंता। सही आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन सी, मुफ्त में दूसर कर चिंता। कौड़ी कर तीन होवे मुहावरा कर मतलब बताओ। कौड़ी कर तीन, हिंदी में भी इस तरह का मुहावरा है, क्या होगा? बेकाम कर होवे, बेकाम का, बिना मतलब का हो जाना क्या होगा? कौड़ी कर तीन होवे। अगला है कपार में गिरगिट नाचेक मुहावरा कर अर्थ बताओ। तो कपार में गिरगिट नाचेक यानी कि क्या होगा? सही आंसर होगा गलत समय कर आवे। जब आदमी का बुरा समय जब आ जाता है तो उसको क्या बोलेंगे? कपार में गिरगिट नाचे। मड़ुआ कर मोल होवे मुहावरा कर मतलब बताओ। मड़ुआ कर मोल होवे यानी कि बहुत ही सस्ता हो जाना, मड़ुआ का मोल हो गया यानी कि कम दाम लागे, बहुत ही सस्ता हो जाना। अगला है खुटिया खाप होवे मुहावरा कर माने बताओ। खुटिया खाप होवे यानी कि पूरा वंश बर्बाद हो जाए। वंश किसको बोल रहे हैं? वंश, वंश जो पीढ़ी दर पीढ़ी दर पीढ़ी चलता है वो पूरा वंश अगर बर्बाद हो जाएगा, खत्म हो गया तो क्या बोलेंगे? खुटिया खाप होए। गोड़ हाथ छितराक मुहावरा कर मतलब बताओ। गोड़ हाथ छितराक यानी कि पैर हाथ फैलाना, क्या होगा? आराम करे। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, आराम करे। सै घाट कर पानी पिए मुहावरा कर माने बताओ। जब आदमी बहुत ही समझदार हो जाता है, जानकार बन जाता है तो क्या बोलता है? सौ घाट का पानी पिए हुए हैं, यानी कि बहुत ही तरह का वो समय को देखा हुआ है, जगह को देखा हुआ है, सब चीज़ परिस्थिति को भांपा हुआ है। तो सही आंसर इसका क्या होगा? घाघ बन जाए। चिमटी चाल चले मुहावरा कर मतलब बताओ। चिमटी चाल चलना, चिमटी चाल चले क्या होगा? सही आंसर होगा इसका तनी तनी उन्नति करे या थोड़ा थोड़ा चलना या थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ना को क्या बोलेंगे? चिमटी चाल चले, मतलब धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है या धीरे धीरे बढ़ना। चिमटी कर पाइख नोकजेक मुहावरा कर अर्थ बताओ। क्या बोलते हैं? पाइख जन्म गेलो है यानी कि तुम्हारा मरने का समय आ गया है, पंख बढ़ गया है। सही आंसर क्या होगा? विनाश कर समय आवे, विनाश का समय आने का क्या बोलेंगे? चिमटी कर पाइख नोकजेक यानी कि निकलना। चुंदिया छूट भागे मुहावरा कर माने बताओ। मतलब ऐसा भागा कि उसका चुंदी ही छूट गया, यानी कि क्या होगा? हड़बड़ाए के भागे, हड़बड़ी में भागना। सही आंसर क्या होगा? हड़बड़ाए के भागे। ढकनी पानी में डूब मरे मुहावरा कर माने बताओ। ये ढकनी पानी मेरा ही गांव में है, क्या होगा? अपना इज्जत गंवाना। सही आंसर क्या होगा? ढकनी पानी में जाके डूब मर बोलते हैं, मतलब वो अपना इज्जत को ख़त्म कर दिया, जाके डूब मरो, अपना इज्जत गंवाए। जीवक जंजाल बने के मुहावरा कर अर्थ बताओ। जीव का जंजाल बन गया बोलते हैं, जीव का जंजाल बन गया। सही आंसर क्या होगा? जीवक जंजाल बने के मुहावरा कर अर्थ बताओ। क्या हो गया? बिन बोलाल मुसीबत आवे या किसी मुसीबत में फंस जाना या उलझ जाना को क्या बोलेंगे? जीव का जंजाल हो गया। जीव का जंजाल बने यानी कि मुसीबत आवे, मुसीबत में फंस जाना। अगला है डंका बजाए के मुहावरा कर माने बताओ। डंका बजाए, उसका डंका बजता है, क्या बोलते हैं? उसका डंका बजता है। धाक बनाए के रखे यानी कि धाक बना के रखना को बोलेंगे डंका बजाए। डंडी माने, डंडी मारे होगा यहाँ पर। डंडी मारे के मुहावरा कर माने बताओ। डंडी मारे का क्या होता है? ठके कर काम करे, किसी को ठगने का काम करेंगे उसको क्या बोलेंगे? डंडी मारे। काना बाटा करे मुहावरा कर अर्थ बताओ। काना बाटा किसको बोलेंगे? जल्दी से बताइए। हिस्सा बाटा में कमी करना, हिस्सा बाटा में कम दे को क्या बोलेंगे? काना बाटा करे। हम थोड़ा सा टाइम दे रहे हैं आप लोग को भी सोचने का, ताकि आप लोग को भी पता चले कि सही आंसर कर रहे हैं कि नहीं। जहर काटे के मुहावरा कर माने बताओ। जहर काटे यानी जड़ काटना, यानी कि मूल आधार को नष्ट कर देना। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, मूल आधार को नष्ट करना। जम जाते मुहावरा कर अर्थ बताओ। जम जाते, सही आंसर क्या होगा? अविवेकी होना, या कभी कभी आदमी सन हो जाता है या संट मार देता है, हिंदी में बोलते हैं, उसको भी जम जाते कहेंगे। देवल कहावत के पूरा करूँ। जोल्हा दुनिया बनिया खाली स्थान अनठेकनिया। क्या होगा? जोल्हा दुनिया बनिया क्या होगा? बात अनठेकनिया। सही आंसर होगा इसका जोल्हा दुनिया बनिया बात अनठेकनिया। देवल कहावत के पूरा करो। जे पानी भरे से खाली स्थान मरे, जे पानी भरे से डूब मरे, जे पानी भरे से उपासे मरे, पियासे मरे। सही आंसर क्या होगा? जे पानी भरे से पियासे मरे। देवल कहावत के पूरा करो। जे कहर बताए, कहर नहीं होगा ये डहर होगा, जे डहर बताए से खाली स्थान चले। क्या होगा आंसर? जे डहर बताए से आगे चले। सही आंसर होगा ऑप्शन बी।
देवल कहावत के पूरा करूं। जे खाली स्थान नहीं कांदे उके दूधो नहीं मिले। जो बच्चा नहीं रोता है उसको दूध भी नहीं मिलता है, ऐसा हिंदी में कहावत है। तो इसका क्या हो जाएगा? जे छुआ नहीं कांदे उके दूधो नहीं मिले। जेकर बात के ठेकान नहीं सेकर खाली स्थान के ठेकान नहीं। जेकर बात के ठेकान नहीं सेकर खाली स्थान के ठेकान नहीं। क्या होगा? सही आंसर होगा जेकर बात का ठेकान नहीं सेकर बाप के ठेकान नहीं। जे आप से नहीं होई से खाली स्थान से नहीं होई। जे आप से नहीं होई से किससे नहीं हुई? जो आपसे नहीं होगा वो बाप से भी नहीं होगा। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, बाप। एके खाली स्थान में जाड़ नहीं जाए, ये कहावत बहुत प्रचलित है, पूछता भी है jssc में। एके माघ में जाड़ नहीं जाए, यानी कि एक ही बार किसी से काम नहीं पड़ता है, बार बार उस किसी से काम पड़ता है। खाली स्थान जाए तो जाए दमड़ी ना जाए, बहुत ही आसान कहावत है। चमड़ी जाए तो जाए दमड़ी ना जाए। चाइल चलू सादा निम्हे खाली स्थान, क्या होगा? चाइल चलू साधा सादा निम्हे बाप दादा, यानी कि सादगी जीवन से ही क्या होता है, वंश आगे बढ़ता है। चाइल चलू सादा निम्हे बाप दादा। चैत सुख सूते रोगी जेठ सूते खाली स्थान आषाढ़ सूते भोगी, कहावत को पूरा करूं। तो चैत सूते रोगी, ठीक है, उसके बाद सूते जोगी, तो बैसाख सूते जोगी होगा, और जेठ सूते राजा और आषाढ़ सूते भोगी। कैसे हो गया? बैसाख चैत सूते रोगी, बैसाख सूते जोगी, जेठ सूते राजा सूते आषाढ़ सूते भोगी। घोड़ा हाथी दहालय तो खाली स्थान पूछे कतना पानी। दहालय यानी कि बह गया, हिंदी में भी है, बड़े बड़े हाथी और घोड़ा बह गया तो गधा पूछे कि कितना पानी। इस तरह से ये कहावत है। तो सही आंसर क्या होगा? गधा। घी घीव गुड़ खाए छूटे सर्दी। घीव गुड़ खाली स्थान खाए छूटे सर्दी। तो घी हो गया, गुड़ हो गया और हल्दी यानी कि हल्दी। घी गुड़ हल्दी खाए छूटे सर्दी, क्या होगा? सर्दी छूटेगा। गुड़ खाना है, घी खाना है और हल्दी खाना है। चलते कोस खाली स्थान दोष। चलते कोस और बैठले दोष। सही आंसर क्या होगा? चलते कोस और बैठले दोष। सब कर मांस गिद्ध खाए और खाली स्थान कर मांस के के खाए? कुकुर, बिलाई, आदमी, गिद्ध। तो सबक मांस गिद्ध खाए और गिद्धक मांस के खाए होगा। सही आंसर क्या होगा? Option D.
गोईठा में घी सुखाए, ये कहावत है, गोईठा में घी सुखाए। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, गोईठा में घी सुखाए, यानी कि फालतू का काम करना, बेमतलब का काम करना। देवल कहावत के पूरा करूँ, गुरु करे जाइन, गुरु के जाइन करूँ, पानी पिए खाली स्थान के। ये कहावत इस तरह से है कि गुरु करूँ जाइन के और पानी पियो छाइन के। सही आंसर क्या होगा? इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, गुरु करूँ जाइन के और पानी पियो छाइन के। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी। देवल कहावत के पूरा करूँ, खाली स्थान शैतान कर घर। बहुत ही आसान है, खाली दिमाग शैतान कर घर। अगला है देवल कहावत के पूरा करूं, गांवक खाली स्थान जोगड़ा, अल गांवक सिद्ध। क्या होता है? घर का मुर्गी दाल बराबर जैसे नहीं बोलते हैं, उसी तरह गांवक जोगी जोगड़ा, अल गांवक सिद्ध। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए जोगी। देवल कहावत के पूरा करूं, खखरा कर खाली स्थान पोड़े खखरा जाने। क्या होगा? खखरा कर मुंह पोड़े, पेट पोड़े, पीठ पोड़े, जांघ पोड़े। तो खखरा कर पीठ पोड़े खखरा जाने, यानी कि क्या हुआ, जिस पर मुसीबत आता है वही जानता है, दूसरा कोई नहीं जानेगा। देवल कहावत के पूरा करूं, कुकुर कर खाली स्थान में घी और जनी कर पेट में नी पचे। ये भी बहुत ही मशहूर कहावत है। तो कुकुर कर पेट में क्या होता है? घी बोलते हैं ना, कुकुर का पेट में घी नहीं पचता और जनी कर औरत का पेट में बात नहीं पचता है। सही आंसर क्या होगा? कुकुर कर पेट में घी और जनी कर पेट में बात नहीं पचे। देवल कहावत के पूरा करो, कोस कोस में खाली स्थान बदले चार कोस में खाली स्थान। जल्दी से बताइए क्या होगा? कोस कोस में पानी बदले और चार कोस में वान, वाणी, सॉरी, कोस कोस में पानी बदलेगा और चार कोस में वाणी, बोली बदल जाता है। ज़्यादा दूर जाइएगा, शुरू कुछ दूर जाइएगा तो पानी बदलेगा और, और बहुत दूर चल जाइएगा तो बोली ही, भाषा ही बदल जाता है। तो क्या होगा? कोस कोस में पानी बदले, चार कोस में वाणी। देवल कहावत के पूरा करो, करेजा है तो कीन, नखे तो छगरी। क्या होगा? करेजा है तो गाड़ी कीन, नखे तो छगरी। इसमें हमको थोड़ा सा डाउट है, अगर इस ये किसी को क्लियर है तो इसका सही आंसर हमको बताइएगा। मेरे हिसाब से ये गाड़ी होना चाहिए। देवल कहावत के पूरा करूँ, करनी ना धरनी नाम क्या होगा? सोबरनी। करनी न धरनी नाम सोबरनी, मतलब नाम के अनुरूप काम नहीं होना, उसी को कहते हैं करनी न धरनी नाम सोबरनी। देवल कहावत के पूरा करूं, काठ छिलते चिकन होए, खाली स्थान छिलते रुखड़ होए। काठ को छिलते चिकन होए और बात को छिलते रुखड़ होए। सही आंसर क्या होगा? बात को छिलते रुखड़, यानी कि बात को बहुत बढ़ा चढ़ा के करने से क्या होता है, वो अगला को तकलीफ देता है। देवल कहावत के पूरा करूं, काड़ा बिन खाली स्थान नहीं, बूढ़ा बिन घर नहीं। क्या होगा? काड़ा बिन क्या नहीं? तो काड़ा बिन हर नहीं। हर जो हल जोतते हैं तो काड़ा के बिन हल नहीं होगा और बूढ़ा के बिन घर नहीं होता है, यानी कि बूढ़ों का बहुत ही ज़रूरत होता है किसी भी एक अच्छा घर के लिए। देवल कहावत के पूरा करूं, खाली स्थान एक से बाजार नहीं लागे। बहुत ही आसान है, एक बनिया से बाजार नहीं लागे, कहते हैं ना, एक बनिया से बाजार नहीं लागे। देवल कहावत के पूरा करूं, साझा कर खाली स्थान पिलुआए मोरे। सही आंसर क्या होगा? साझा कर भेड़ी पिलुआए मोरे। इसमें खेती भी हो सकता है, थोड़ा सा हमको डाउट हो रहा है इसमें, इन दोनों में से हमको बताइएगा आप कमेंट में इसका सही आंसर। देवल कहावत के पूरा करूं, उठत खाली स्थान बैठत गोटी। क्या होगा? बाघ। ये एक खेला है, बाघ और गोटी का खेला खेलते हैं गांव देहात में। उठत बाघ बैठत गोटी। देवल कहावत के पूरा करूं, आलू भाटा कोबी खाली स्थान जायत लोभी। ये कहावत क्या है? आलू भाटा कोबी बाहमन जायत लोभी। सही आंसर क्या होगा? Option D. देवल कहावत के पूरा करूं, एगो जनी कर लड़ुआ, दूगो जनी कर भड़ुआ, खाली स्थान में। तो एगो जनी कर यानी कि एक स्त्री का मर्द यानी कि पुरुष अगर है तो वो लड़ुआ यानी कि मिठाई है। लड़ुआ मीठा होता है जो मुढ़ी और गुड़ का बनता है। दुई गो जनी कर भड़ुआ, भड़ुआ ये एक गाली है। तो एक जनी कर मर्द लड़ुआ, दुई जनी कर मर्द भड़ुआ। देवल कहावत के पूरा करो, काल काल छेकले कुकुर काटेला। कहते हैं ना कि दिन खराब रहता है तो हाथी पे बैठे बैठे भी कुत्ता काट देता है। तो सही आंसर क्या होगा? काल छेकले हाथियों में कुकुर काटेला। देवल कहावत के पूरा करूं, खाली स्थान माय चंदन घिसे। ये jssc में पूछा गया है। खाली स्थान माय चंदन घिसे, चोरक माय चंदन घिसे मतलब ढोंगपूर्ण आचरण करना, ढोंगपूर्ण आचरण जो करते हैं, दिखावा करते हैं, उसी के लिए यह कहावत है, चोरक माय चंदन घिसे। देवल कहावत के पूरा करूं, घरे नहीं गांव भर के न्योता, क्या होगा? घरे खुदी नहीं, घरे खुदी नहीं गांव भर के न्योता। घर में खाने के लिए खुदी नहीं हो, पूरा गांव को न्योता दे दिए, मतलब जरूरत से ज़्यादा कोई चीज़ को करना। देवल कहावत के पूरा करूं, चोरो सुनी खाली स्थानक कथा। चोरो क्या सुनेगा? धर्मक कथा। सही आंसर क्या होगा? चोरो सुनी धर्मक कथा। देवल कहावत के पूरा करूं, जैसन खीरा खाली स्थान तैसन खाली स्थान चोरा। हिंदी में कहते हैं ना, खीरा चोर चाहे हीरा चोर, चोर तो चोर ही होता है, वही कहावत है इसमें, जैसन खीरा चोर तैसन हीरा चोर। देवल बुझावल कर जवाब देव, अंडा कर भीतरे साढ़ा कर बोली। क्या होगा? घुघुर या घुंघरू जिसको बोलते हैं हम लोग, पहनने वाला बजता है ना, अंडा कर भीतरे साढ़ा कर बोली। देवल बुझावल कर जवाब देव, अजर कोठी बजर के वायर तहाँ नाचे चुलचुलिया या यार। जल्दी से बताइए, अब बुझावल आ रहा है और टाइम देंगे आपको। अजर कोठी बजर के वायर क्या होगा? दांत और जीभ। चुलचुलिया यार, नाचता है जीभ, इधर उधर नाचता है जीभ, जीव लिखा है जीभ को, दांत और जीभ। देवल बुझावल कर जवाब देव, आग जाए उके सहाय जने जाए उ काठी खाए। क्या होगा? <coughs> क्या होगा? आग होगा। आग क्या होता है? बुझता है, जलता है, बुझता जलता है और क्या करता है? लकड़ी खाता है वो। देवल बुझावल कर जवाब देव, असना ऊपर धसना तहाँ नाचे नंदलाला। क्या होगा? धसना। धसना बोलते हैं ऊंचा जगह होता है खेत का, उसको धसना बोलते हैं। सही आंसर क्या होगा? आँख होगा इसका। देवल बुझावल कर जवाब देव, आठ झन कर कूड़ दुई झन कर कैंची धारा, सौ मिल के एक बकरा। क्या होगा? आठ झन कर कूड़ दुई झन कैंची धारा, सौ मिल के एक बकरा। क्या होगा? खखरा, केकड़ा जो होता है, देखे होंगे, उसके चारों तरफ से आठ वो ऐसे पैर रहता है, सामने में दो कैंची जैसा रहता है। क्या होगा? खखरा, केकड़ा। देवल बुझावल कर जवाब देव, चार बरिस कर बकरा एक कुटिया मांस। क्या होगा? चार बरस का बकरा है लेकिन एक कुटिया मांस, मतलब बहुत छोटा मांस है। क्या होगा? घोंघी, घोंघा बोलते हैं। देवल बुझावल का जवाब बताओ, चरका बक-, बकरा भीत पटका। सफ़ेद सा बकरा है, उसको दीवार में पटक देते हैं। बताइए क्या है, जल्दी से बताइए।
सही आंसर है ऑप्शन डी सीतर। हिंदी में बोलते हैं नेटा। क्या करते हैं, उसको निकाल के दीवार में पटक देते हैं। देवल बुझव्वल का जवाब बताओ। गाय चरे रेत में, बछरू चरे खेत में, गाय जब हुंकारी मारे सब बछरू पेट में। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, इसको तो आप रट ही जाइए, बहुत बार पूछा गया है jssc में। क्या होगा? रेल, रेलगाड़ी होगा। क्या होता है, जैसे सीटी मारता है सब बछरू जो है पेट के अंदर, यानी कि सब घुसने लगता है, पेट के अंदर चला जाता है। देवल बुझव्वल कर जवाब देव। गोला गरु चोला खाए पानी पिए मोर जाए। क्या होगा? गोला गरु, गोला गाय क्या है, चोला खाए, लकड़ी खाता है और पानी पीता है, मर जाता है। क्या होगा? ऑप्शन ए आग, आग। देवल बुझव्वल कर जवाब देव। चार नरम चार गरम और चार चार झरझर करे। बहुत सारा मिसप्रिंट है इसमें। चार नरम है, चार गरम है और क्या है, चार झरझर करे। ये बछर साल होता है, साल में क्या होता है, चार जो है वो थोड़ा नरम रहता है, चार महीना फिर गरम रहता है और क्या होता है, चार झरझर बरसता है। तो सही आंसर क्या होगा? बछर यानी कि साल। देवल बुझव्वल कर जवाब बताओ। गाय धनुआए हाड़, हाड़ धनुआए बछरू। जल्दी से बताइए। सही आंसर होगा ऑप्शन सी मुर्गी और अंडा। क्या होता है, क्या होता है, गाय पहले धनुआ रहा है यानी कि बच्चा दे रहा है, कैसा, हड्डी को, अंडा को दे रहा है। उसके बाद क्या रहा है, अंडा से फिर से बछड़ू निकल जा रहा है, यानी कि फिर से अंडा से चूजा निकल रहा है। देवल बुझेवल कर जवाब देव। छोटे मोटे डोभा उपला कर शोभा। ये सारे मैं पहले करा चुका हूँ वीडियो में, जो वीडियो देखे होंगे वो जान रहे होंगे। क्या है ये, पुआ रोटी है, ऑप्शन बी पुआ रोटी। देवल बुझवल कर जवाब बताऊं। छोटे मोटे डोभा फूल फूले शोभा। छोटा सा एक डोभा है, डोभा कहते हैं पानी जमा रहता है खेत उत में, उसको डोभा बोलते हैं। क्या है, दिया। सही आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन ए दिया। देवल बुझवल कर जवाब बताओ। जोते खन एक हर, छोड़े खन दुई हर। क्या होगा? सही आंसर होगा इसका दातून, दातून। देवल बुझवल कर जवाब बताओ। छोटे मोटे टेसू लाल लुगा पीछे पीछे चालीस पचास, यानी कि कपड़ा जो है चालीस पचास पहनता है। छोटे मोटे टेसूदास कपड़ा पहने चालीस पचास। क्या है? प्याज। प्याज का देखते हैं बहुत सारा परत रहता है। देवल बुझवल का जवाब देव। जीते एक नाव मरते रकम रकम का नाव।
सही आंसर क्या होगा? बांस। इसका सही आंसर होगा बांस। देवल बुझावल कर जवाब देव, जात हिस तो जात हिस, मो, काले मोके छोड़ राखत हिस। इस तरह से है, हम लोग बचपन में बोलते थे, जात हिस तो जात हिस, काले मोके छोड़ राखत हिस। किसको छोड़ रखते हैं? जल्दी से बताइए। सही आंसर होगा पांच। पंजा जो होता है चलते चलते उसको छोड़ रखते हैं। इससे बहुत सारा बुझावल है। जात हिस तो जात हिस, काले लेते जात हिस। किसको बोलते हैं? किसको बोलते हैं? छाई को, परछाई को बोलते हैं। जात हिस तो जात हिस, काले छोड़ ले ले जात हिस। लेते जाते हैं किसको? परछाई को। जात हिस तो जात हिस, काले ऐंठ राखत हिस। किसको बोलते हैं? ताला चाबी को। घर से कहीं जाने लगते हैं तो क्या करते हैं? ऐंठ रखते हैं, उसको ऐंठते हैं। तो ये सब कहावत है जो nagpuri जो लोकल आदमी है उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, जो नए हैं उनको सीखना होगा। देवल बुझावल का जवाब देव, छोट छोट खन चौथा चौथी, बाढ़ल खने झुनझुन, बुढ़ाल खने लाठी कर मार। क्या होता है? छोटा जब रहता है तो उसको नोच नोच के खाते हैं, जब थोड़ा सा बड़ा हो जाता है थोड़ा झुनझुन झुनझुन हो जाता है, मतलब अंदर से उसका आवाज़ आएगा, सूख जाएगा। और जब पूरा पक जाता है तो उसको क्या होता है? लाठी का मार मिलता है। क्या है? चना है, बूट। बूट कहते हैं चना को। चना का पौधा जब छोटा रहता है तो उसको भी नोच नोच के खाते हैं, उसका पत्ता खाने में ठीक लगता है। फिर बड़ा होता है तो झुनझुना जाता है, फिर जब बूढ़ा हो जाता है तो उसको लाठी का मार मिलता है, मार मिलता है। देवल बुझावल का जवाब देव, जे लुगा किनेला उ पिंधेला नहीं, जे पिंधेला से देखेला नहीं। कौन है? जो कपड़ा खरीदता है वो पहनता नहीं, और जो पहनता है वो देखता नहीं। क्या है? मुर्दा। मुर्दा का जो कफन होता है उसको वो दूसरा कोई खरीदता है तो वो पहनता नहीं है, और जो पहनता है वो देखने नहीं सकता है, मुर्दा। देवल बुझावल का जवाब देव, जायक तो पारेला आवेक नहीं पारेला। क्या है ये? चियारी। चियारी क्या है? तीर। तीर क्या है? जाता तो है लेकिन आता नहीं है। देवल बुझावल का जवाब देव, तार गछे लाल गमछा, देख तो बूढ़ा मोर तमाशा। क्या होगा? जल्दी से बताइए। सही आंसर होगा इसका मरचाई, मिर्चा। देवल बुझावल का जवाब देव, डायर कसम कस पात घनेरा, फूले कदम फरे केरा। सही आंसर इसका होगा सेमर, यानी कि सेमल। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन ए सेमर। देवल बुझावल का जवाब देव, डायर न पता घुर घुर उपजेला।
ना डाल है ना पत्ता है, घुर घुर यानी कि बार बार उपजता है। क्या होगा? दाढ़ी होगा और केस होगा, दोनों होगा। केस यानी कि बाल और दाढ़ी दोनों होगा। देवल बुझावल का जवाब देव, बीच वन में खींचा खींची, टंगरा में केचा केची। टंगरा कहते हैं किसको? जो चट्टान रहता है उसको टंगरा कहते हैं, देहात में टंगरा कहते हैं। बीच वन में, बीच जंगल से उसको खींच के निकालते हैं और क्या करते हैं? टंगरा में केचा, केचा का केचा केची का मतलब कूचना। क्या होगा? ढीला और नो। जो ढीला है जुई होता है उसको सर का बन से उसको निकालते हैं और टांगरा बोल रहा है नाखून को, नाखून में उसको केंचते हैं। तो सही आंसर क्या होगा? ढीला और नो यानी कि जुई और जू और नाखून। देवल बुझवल का जवाब देव, ठाक ठाकुर बूढ़ा लाकुर घर आए तो दूराए नखे। किसमें दूरा नहीं रहता है, दरवाजा नहीं रहता है? अंडा में। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी अंडा। देवल बुझवल कर जवाब देव, तार गछे ऊपरे फेन उकर बेटा रतन सेन, एक ठोके चिपले गोटा पता चले। ऊपरे फेन यानी कि ऊपर में क्या होता है? फेन फेन हो जाता है, उसी का बेटा रतन सेन, और एक को अगर दबा दीजिए तो पूरा का पता चल जाता है। क्या होगा? भात होगा। चावल जब उबलता है तो पूरा चावल को चेक करने के लिए एक को ही दबाते हैं तो पता चल जाता है कि चावल बना है कि नहीं बना है। सही आंसर क्या होगा? भात। देवल बुझवल कर जवाब देव, तेल कर तेल, कुम्हार कर हंडा, हाथी कर सोढ़, नवाब कर झंडा। ये क्वेश्चन भी बार बार पूछा जाता है, VVI है। क्या है? तेल कर तेल, कुम्हार कर हंडा, हाथी कर सोढ़ और नवाब कर झंडा। क्या होगा? दिया और बाती। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। देवल बुझावल कर जवाब देव, बीसो कर मुड़ कटलक ना लहू निकललक ना सजा होलक। क्या हुआ? बीसो का सर कट गया, मुड़ मतलब सर हुआ, ना लहू निकला और ना किसी को सजा हुआ। पुलिस, पलटन, कटहर। सही आंसर क्या हुआ? नो, नाखून। नाखून कटा बीसो लेकिन खून नहीं निकला और ना किसी को सजा हुआ। अगला है देवल बुझेवल का जवाब देव, भीतरे मांस ऊपरे अतंडी। सही आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन ए मोरहा। तो फ्रेंड्स इसमें हम लोग 100 क्वेश्चन कर लिए हैं, एक क्वेश्चन छूट गया था। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और आप कितना सही कर पाएँ वो भी हमको ज़रूर बताइएगा कि अभी कितना तैयारी हुआ है और कितना करना है आपको। और जो भी वीडियो बोल रहे थे कविता कविता, हम कविता भी कराएंगे, देखते हैं उसके लिए कैसे करना होगा और सबसे बेहतर पढ़ाएंगे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जो लोग nagpuri पेपर लिए हैं उन तक वीडियो को पहुंचाएं। मेरा तबीयत थोड़ा ठीक नहीं है, फिर भी मैं चूँकि एग्ज़ाम है, बच्चे बहुत से उत्साहित हैं, तो हम वीडियो को बना रहे हैं किसी तरह से। और वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thanks for watching.